हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल LearnWithVY में और मैं हूं विकास यादव। और आज मैं आपके लाया हूं trick to remember fundamental duties. Fundamental duties क्या है कि हर सिटीजन जो है उनका क्या-क्या ड्यूटी होता है वो हमारे Constitution में दिया गया है और ये टोटल ग्यारह है और इसे ही हम याद करेंगे trick की मदद से। लेकिन इन ग्यारह Fundamental Duties को याद करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रख लें जो अक्सर पूछे जाते हैं कि ये जो Fundamental Duties की कंसेप्ट है ये किसके द्वारा रिकमेंड की गई थी। ये रिकमेंड की गई थी स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा और ये हमारे Article 51 A में incorporated है। और ये incorporated किस अमेंडमेंट के थ्रू हुआ था? ये हुआ था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976। जैसे कि मैंने आपको बताया कि टोटल ग्यारह है नंबर, तो टोटल एक से दस तक जो है वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा incorporated की गई थी। और जो हमारा इलेवेंथ Fundamental Duty थी वो incorporated की गई थी एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट 2002 के बिहाफ में। तो चलिए अब चलते हैं, देखते हैं कि क्या है हमारे ग्यारह Fundamental Duties और किस तरह हम उसे याद कर सकेंगे। तो ये रही आपके सामने टोटल इलेवन Fundamental Duties, ठीक है। तो इसे हम याद करेंगे बस एक सिंपल थॉट से, और ये थॉट हर इंसान के अंदर में है, ठीक है। ये ऐसा नहीं कि ये मैं कोई नया थॉट बता रहा हूँ। जब मैं ये थॉट को बता दूंगा तो आपको भी लगेगा कि ये तो मैं डेली ये सब सोचता भी था। तो बस आपको अपने सिंपल थॉट से ही ये याद हो जाएगी। और वो थॉट क्या है, चलिए हम डायरेक्ट चलते हैं उस पर। तो वो थॉट क्या है कि हम, हम रेस्पेक्ट करते हैं कि हम अपने नेशनल फ्लैग को रेस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। और जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे उन्होंने इसके लिए बहुत स्ट्रगल किया है ताकि हमारे देश को आज़ादी मिले और जो हमारे देश का इंटीग्रिटी है वो बना रहे। अब ये हमारा काम है कि हम अपने देश को डिफेंड करें और इसकी जो हारमोनी है, हेरिटेज है और इन्वायरमेंट है, इसकी सुरक्षा करें। साथ ही साथ हमें साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करना होगा पब्लिक में, तभी हमारा देश आगे बढ़ सकता है। और ये सारी चीज़ करने के लिए हमारे पास एक सबसे बड़ा हथियार है और वो क्या है, एजुकेशन, ठीक है। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है trick में कि we respect our national flag. Respect our national flag से आपको Fundamental Duties वन याद हो जाएगी, to abide by the Constitution and respect its ideals and institution, the national flag and national anthem. तो पहले क्या है, मैंने बताया कि हम सब अपने नेशनल फ्लैग को रेस्पेक्ट करते हैं। और जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स है उन्होंने स्ट्रगल किया है फ्रीडम के लिए, ठीक है। किसके लिए स्ट्रगल किया है? फ्रीडम के लिए। तो देखिए यहाँ पे है नेशनल स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, वो है हमारा Fundamental Duties two, to cherish and follow the noble ideals which inspired our national struggle for freedom. साथ ही में स्ट्रगल भी किया है और हमारे जो इंडिया का इंटीग्रिटी है उसे भी प्रोटेक्ट किया है। तो ये है हमारी fundamental duties number three, to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि अब फ्रीडम फाइटर्स ने तो अपना काम कर लिया, अब हमारा, हमारी जिम्मेदारी आती है कि हमें अपने देश को डिफेंड करना है। तो देखिए डिफेंस आपको याद हो जाएगा fourth number, to defend the country and render national service when called upon to do so. ठीक है, और डिफेंड करना है किसको किसको, यहाँ की हारमोनी को, हेरिटेज को और इन्वायरमेंट को। तो ये नेक्स्ट थ्री Fundamental Duties है, to promote harmony and the spirit. अब हारमोनी कैसे बढ़ा सकते हैं? स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड के मदद से। Amongst all the people of India, transcending religious, linguistics and regional of sectional diversities, to renounce practice derogatory to the dignity of women. ठीक है, तो क्या था, हारमोनी से आपको याद हो गया फिफ्थ नंबर। उसके बाद क्या था, हारमोनी के साथ साथ हमें हेरिटेज भी बचाना है, तो वही है हमारा to value and preserve the rich heritage of our composite culture. तो हमें हमारे हेरिटेज को भी बचाना है, और उसके बाद हमें किसे बचाना था, हमें बचाना था हमारे नेचुरल इन्वायरमेंट को। तो वही है हमारा to protect and improve the natural environment including forest, lakes, rivers, wild life and to have compassion for living creatures. तो यहाँ तक आपको याद हो गया। अब क्या हुआ, जब हमने डिफेंड कर लिया किसे किसे, हारमोनी, हेरिटेज, इन्वायरमेंट को, अब इसके साथ साथ हमारे देश को आगे बढ़ने के लिए हमें साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करना होगा, किस पे, पब्लिक पे। तो साइंटिफिक टेम्पर से आपको याद हो जाएगा, तो develop scientific temper, humanism and spirit of inquiry and reform. किसमें डेवलप करना है, अमोंग पब्लिक। तो to safeguard public property, public से आपको ये सेफगार्ड पब्लिक प्रॉपर्टी याद हो जाएगी। तो अब आपको क्या होगा कि आपको कहीं भी दिखेगा तो आपको तुरंत याद हो जाएगी। ठीक है, अब क्या होगा कि साइंटिफिक टेम्पर जब डेवलप होगा अमोंग पब्लिक, तो उससे क्या होगा, हमारा नेशन जो है वो राइज करेगा हायर। तो उससे आपको याद हो जाएगी the nation the nation consistently rises to higher level of endeavour and achievement. तो ये हो गई हमारी टॉप, मतलब वन से टेन नंबर तक की Fundamental Duties. और मैंने कहा था कि ये सब करने के लिए हमारे पास एक बहुत मोस्ट मेजर वेपन है, और वो क्या है, वो है एजुकेशन। और यही है हमारी Fundamental Duties नंबर इलेवन। ठीक है, कि जो भी हो हमें एजुकेशन देना होगा। और ये कंपलसरी किया गया कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स को स्टूडेंट को, चाहे वो पेरेंट हो या गार्जियन, उन्हें राइट टू एजुकेशन देना ही होगा बच्चों को। ठीक है, तो इसी तरह बस ये जो आपकी सिंपल थॉट है इसके मदद से आपने Fundamental Duties पूरी की पूरी याद कर लिए। आप इसे एक दो बार बस अपने मन में रिवाइज करेंगे तो आपको सारे के सारे Fundamental Duties याद हो जाएगी। तो अगर दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया या आपको लगता है कि यह हेल्पफुल है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर बताएं और साथ ही साथ अपने दोस्तों, अपने अगल-बगल में इसे शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका लाभ मिले। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching this video.